पुर्पिर कार्ण पुर्पिर प्रेक्टी अभी मन्यू आई एस एड वेरी वोम वेलकम ओलो फ्यू इन दिस सेशन और स्टुडेंट आज आम यहां पे पंजाब सिवल सर्विसीज के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेट पेपर डिसकस करेंगे that is Punjabi बहुत सारे students के demand आ रहे थी कि मैं माप Punjabi paper भी discuss करो कि Punjabi paper को कैसे attempt करना है sorry उसको लेकर कैसे मतलब कैसा है उसका paper आप प्लीज एक बर थोड़ा सा guide कीजी तो फिर उसी से related मैंने फिर यहाँ पे किया कि Punjabi paper को discuss किया जाए कि हाँ जी पंजाबी जो हमारा paper है जो compulsory paper है हमारा पंजाबी ठीक है मेंस की बात हो रही है student यहाँ पे मेंस के अंदर जो हमारा पंजाबी paper है उसको लेकर आपकी क्या strategy होनी चाहिए इसको समझते है student but before that see here notification कभी भी आपकी out हो सकती है for the Punjab Civil Services ठीक है जी तो इसी से related student हम यहाँ पे discuss करते हैं तो notification कभी भी आपकी out हो सकती है student you know that तो इसी को ध्यान में रखते हो even student हमारा जो है वो एक new batch start हो चुका है for the Punjab Civil Services आप अवेल कर सकते हैं link इसका आपको description box में मिल जाएगा अब हम बात करते हैं student Punjabi paper की जो Punjabi paper है वो compulsory है ठीक है क्यों हो compulsory है क्यों हो तो पंजाब जरहने हो ठीक है ता पंजाब जरहने हो ता पंजाबी जड़या अपनी जड़ी language है ठीक है अपनी official language भी है गया second thing पंजाब जड़ी है उँ तो लिखनी भी आनी चाहिए ते बोलनी भी आनी चाहिए गया ठीक है अगर आपको मतलब पंजाब स्टेट में अगर आपको काम करना है ठीक है तो no doubt about that कि पंजाबी वहां पे मेंडेटरी है तो that's why ये एक्जाम भी आपका mandatory है और ये मेंस में आपके पूछा जाता है students ठीक है जैसे आपका हिंदी का पेपर आते है अपने पका पेपर दिये होंगे school time पे college time पे ठीक हिंदी के पेपर आते है English के पेपर आते है सेम आपका पंजाबी का पेपर आते है तो उसी को student हम यह पेपर है को अब्स पेपर है को अब्स आपका पेपर है और ये पंजाबी नहीं सी कि 10th दी विच तासी है पंजाब गवंट टी तरफ तो जदो भी a PCS द एक्जाम लेता जानता है और जानता है कि की तो अड़े-कोडे पंजाबी लेंगविज है गी है 10th दे विच या उदे equivalent कोई certificate होवे तो अड़े-कोडे ता होना mandatory अगर तो अड़े-कोडे 10th दे विच पंजाबी नहीं सी कि ता पंजाब बोड जड़ा है गया वो अपना पंजाबी दा पेपर कंड़क्ट करवाँदा है ठीक है तुसी ओस नूँ की कर सकते हूँ उस अब भी हैगी सी 10th तक ठीक है ग्रेजुशन च भी हैगी है 11-12 तक कोई प्रॉब्लम नहींगे बट मिनिममम जेडी उन्हाने पंजाबी दी requirement किती हो 10th लेवल तक ही किती है सारे प्रेशन हल करने जुरूरी है मतलब कि all questions are compulsory है ठीक है सारे questions compulsory ने ठीक हर एक प्रेशन प्रेशन दे अंक जड़े है कि वो ब्राबर दस आए गई है कि हो जी कोई ओ नहींगा ठीक होना आप समझ दिया स्टूडेंट कोश्टन ते आओने देखोए थे students पहला दमें त तो पूछ रहे ने ग्रामर चो किने पूछ रहे ने अगर वो लेटर लिखन नूँ कह रहे है तो किद्धा रहे है कि कुछ आ रहे है कि बस आपा एह देखना पांजमेंटांच ठीक है आपकोई paper हाल करनी बैठे थे ठीक है paper हाल करनी जरूर थे पहन दिया स्टूडेंट त पंजाबी paper है तो अनुँ नुँ पता है कि हां जी फीर ने की पुछ आ हो तो तो पता है कि अधा अंसर कि द्धा लिखना है बट होन साधी प्रैक्टिस नहीं है, मतलब सामू लिखना नहीं होँदागा, यहां से लिख सकते बट उधे गलतियां बहुत होंदी है, तो देखो सूडेंट, इदे दो तरीक्ये, इनू हल करने, ठीके, इस प्राब्लम नू सौट आउट करने, दो तरीक्ये, होन तो ही, होन बनी हो गया, कोही भी तो अडरीजनल जड़ा भी पेपर होंदा है, पंजाब्बी दे अंदर, उन्हों जो तो तो तुसी पढ़ते हो, तो no doubt about that, कि तो अड़ी प्राइप पंजाब्बी दे अंदर, एक फ्लुएंसी क्रेव बन जन दीगे, दूसरा थोड़ा ग्रेमर बार पंजाबी देखेंगे, तो अड़ी प्रेक्टिस कितना करिए, तो अड़ी अपनी मा बोली हैगी, तो उसी उन्हों समझ सकने हो, तो तुसी पंजाबी दा न्यूस पेपर लगा सकते हो, जदनाल तो अड़ी एक फ्लुएंसी बन जेगी, नाल नाल तो अनू ग्रामर दा भ ख़ो, तो अनू अपने आप ग्रामर भी पता चाल जेगी, कि यह थे टिपी लानी है, यह थे बिंदी लानी है, ऐथे होन जड़ा हैगा, अपनी शोटी मातर आएगी, यह थे बड़ी मातर आएगी, यह सब चीज़ा तो अनू ग्रामर जोडिक बेसिक वियाकरन हैगी है, वो दे बार तो हमनों पता लाग जेगा, ठीके? कोई देच डाउट आले गालता है नहींगे, है ना कोई डाउट ता नहीं हो गया ना इथे, तो यह बहुत वधिया तरीका कि अगर तो हमनों पंजाबी नहीं हो दी तो तुस्य थे राम नण पंजाबी सिख सकते हो, ठीके ज एदे एक पैरा देता हो है कि साधे समाज विच प्रेचलन मिथ्यासिक प्रबामा, सदका, रांजे नू गैबी शक्तियां दा मालक दस्या गया है, ठीके? एदे बारे कुछ दस्या होया, स्टूडेंट, होने दे नीचे कुश्चन देते होया कि रांजा प्यार दा देवता क्यों नहीं बन पाया? क्यों नहीं बन सके? दूसरा कुश्चन कहन दा है कि रिवायता तरम अकीता कदो बननी है हन, ठीक है? फिर अपना अबोध लोग तथा नू जादू, क्यों समझ दे हन? और था कुश्चन है कि विज्ञान नू जादू समझ देवाले कौन लोग हन? एक कुश्चन दा अंसर जड़ा है कि सुडेंट तूसी पैरे दे अकॉर्डिंग ही दोंगे, ए निया कि तूसे थे आवनिया कोई लोजिकल लगांट बैठ जोंगे, जोड़ोवे सुडेंट तो अनू एक पैरा देता जानदा है, प्लीज रिमेंबर, प्लीज रिमेंबर कि जड़ोवे तो हनू एक पैरा देता जानदा है, हमेशा तुसी पैरे दे अकॉर्डिंग ही आंसर करना है, ओदे चो तुसी अपने लॉजिक, अपना उथे नॉलेज लांथी ट्राई ना करना, क्योंकि एद्धा हुंदा तो कुश्टन पुट करदा, तो अड़े तो ना इतल एबिलिटी नू चेक करने और ट्राई कर रहे है, ठीक है, तो तुसी पैरे अनुसार ही आंसर देने ने ए नहीं है, कि तुसी पैरे तो बार जाके आवदा ही कोश्ट लिखन ब्याठगे होते, सब तो पहला स्टुटेंट एक पैरे दी रीडिंग ले लोंगे तुसी फटा-फटा, जे तो अनु लगदा है कि हंजी, सड़ा पैरा जड़ा है गया विए उखो छे त्रीक नाड़ में समझ नहीं आया, तो जित्तो जित्तो नहीं आया उनु तो तो दबारा पढ़लो एक कद्दी बार, ठीक है, फटा-फट कोश्टन थी आओ, एक करके कोश्ट जे चेपती, नहीं, आंसर तुसी उनु अपनी उदेच भी कार सागा देओ, मतलब कि अपनी ट्रांसलेशन देविच भी कार लगना है, बट उदा लॉजिक ते सेंस नहीं चेंज होना चाहिएगा, मतलब ए नहीं कि उत्ते पुछ्छया उने रांजा दा प्यार दा देवत क्यों नहीं बन पाया है, तो तुसी उत्ते कुछ और ही लिखता, सेंस बननी जाहिए तो अड़े उस कोष्टन दी, फिर नेक्स्ट आप गल कर देऊं स्टूडेंट, अग्गे चाल देए, अच्छा, फिर अग्गे उसने पुछया होया है, हेंट लिखे, पैरे दी, एक त पैराग्राफ केंदे एगे, कि शॉर्ट बनाना है तुसी इसता, ठीक है, शॉर्ट नोट नहीं केंदे हों देखे, जिद्धा आप मालो कोई बहुत बड़ा पैराग्राफ है, तुसी इंग्लिश, पंजाबी, हिंदी चे देखे, और एक बहुत बड़ा पैरा है, नीचे उसता, शॉर्ट नोट लिखना होंदा है, तुसी एक टाइटल भी देना होंदा है, कि हां जी, उन्हें टाइटल पुछे होए, तुसी टाइटल वी दाओंगे, ठीक है जी, ओके, नेक्स्ट आपा चाल दियां, स्टूडेंट्स, अग्गे, फिर कहनदा हो, कहनदा कि स्टूडेंट्स, पहला लेटर कहनदा है, हडा दुरान अपने लाके वेच सरकार वलो पे जी, राहत, स्मगरी दी, अनुचित, ठीक है, अनुचित वंड बारे मुख मंतरी नूँ पत्तर लिखो, तुसी मुख मंतरी नूँ पत्तर लिखना है, ते कितना लिखोंगे, सेव सेवा विखे, फिर अगे तो अडमोख मंतरी है, जो भी तो स्टेट है, अगर स्टेट नाम देता है, तो लिखो, अधरवाइस तुसी एबी सी जो भी लिख सकना लिख लो थे, फिर तुसी उदे सामनाल तुसी पत्तर लिखोंगे, फिर नेक्स्ट है किन्थ अवारा उत्पन संकट नो निजठान लई अपने सुझा आदे होई पशु पालन मंतरी नो पत्तर लिखोंगे, फिर नेक्स्ट लिखे वेशे किसी एक कुत्ते 400 शब्दान निमंद लिखो, निमंद लिखना है मतलग कि तुसी ऐसे लिखना है, पहला ऐसे की बोलता है, पहला ऐसे क काली पंचाबी गाई की दशा ते दिशा बारे लिखो, डिजिटल इंडिया ते आम आदमी, डिजिटल इंडिया बहुत अच्छा, एन है थे, मतलब ऐसे पुछे है, अगर परस्नली तौर ते मैं कमा कि मैं केड़े ते ऐसे लिखूंगे, ता मैं इधे लिखूंगी, ठीक कि ये दे नुकसान ने, तुसी सारे इत्थी लिखोंगे, ठीक है, नुकसान तक है, नहीं है कुछ भी, फिर नेक्स्ट केंदा है, कि निमत लिखे द्या पंजाबी विच अन्वाद करो, होनोने इंग्लिश ते एक पैरा देता है, एनो दुसी पंजाबी लिखने, all of us under close observation, एदे चे सारे तुसी की करमें है, उनो लिखना है, सेकेंड फेर ओने देता है, फेर हो कहनदा है, कि हेंट लिखे शब्दा नो वाकां वेच इस तरह वर्तों की अर्थ स्पष्ट होजे, जिवें की पेड, पेड नी बंदे हुंदी अपा, ठीके, फिर दूसरा माल, कौप, कौप, देखिया, उन प्राडी नाड बंदे उन दे वेच्चो दे तूडी पार के रख देंदे के, ठीके, तकला, गुहारा, एदे बर रेत उसी की करना है, साफ स्पष्टा दे वेच उनो दसना भी हंजी की चीजे, फिर मुहावरा नो कहनदा है, कि एक तरह इस तरह वर् है, सारा कोश कर लिया, ठीक है, तो आकर शे निकली की, जोई निकली, मिलाव आइने सारा काम करके मिलीया कुष नी, व्यर्थ हो गया, सारा कुष थी, ठीक है, फिर दैये बहाना, बनाना, एक करेला, दूजा नेमते चड़ेया, ठीक है, पहले इंकोडा सी, उत तो तूत्त अगेतर शब्दानों दो दो शब्दा मेंच बनाओ, मन, उप, केर, आ, खोश, ठीक है, फिर उप शेतर लगा के दो दो शब्द बनाने कार, जिवें की, निरंकार, है ना, कार वियार, ठीक है, इद्धा, दार, नाक, हीन, सार, इना ते लाके तो उसे शब्द बनाने गिये, ठीक है, बना सकते हूं, बिलकुल बना सकते हूं, ठीक है, फिर कहना हेंट लेके, बहुते शब्दान दी था, एक शब्द बरतो, जिवें की, जखम जो कच्छा होवी, ठीक है, इनों के कहने देंदें आपा, ठीक है, कावी, जिस दे, जिस दी, युद दी विच महिमा होव कि उगां खिख दूजेवलों आपने उपर कीता है सन ना जानों कियों धा हो बंद ऐसान फरामोश है ना अदमी उन्हूं कहनी है आप ठीक है फिर हेंट लिखे शब्द जोड ठीक करो ठीक है सिराणा पचेती दुपैर ठीक है सोरा ठीक है मेहनत मेहनत ठीक है इसनों सिसे शह करने हैं फिर केंदा हैं कि शवuine दो वर्थो दे और और थाश पश्ट खोष्थ कि करने टेशिय आउन दे लेखें व दतियें हडायता रहा हल करें हैं we मतलब कि कोई कोश्चन पुट कर रहे हैं जाब विच किन्ने तीर्ग स्वार्ण हन सिपाही ने चोर दे सोटी मारी ठीक है पहला हमारी होनी है बाह होनता मारी निंगी, ठीक है, हेंट लेके वाका नू नाल दितियां ही दाइता नाल, सोनना शब्दे, विशेशन शब्द की हन, ठीक है, ठीक है, इस तरीके नाल question solve करने ने तुसी, next है, बस 14 ही question से गे, मतलब paper की, oh my god, it's so interesting paper, मतलब मज़ा ही आगया paper solve करके, ठीक है, बह कर सकते हूं, बस तो अनू की चाहिए, सिर्फ ते सिर्फ तुसी practice करनी है, थोड़ी जी, मा बोली दे, वेच पेपर लिखना, स्टूडेंट सब तो असान हों देगे, ठीक है, क्योंकि किते ना किते तुसी उनना बरे, हर रोज तो अड़े culture जवर्तियां हो यां चीज़ां हों दियागी है, तो इनने कोई problem खास आउंदी नेगी, ठीक है जी, ओकी ओके स्टूडेंट, तो कर लोंगे फिर, ठीक है जी, ओके स्टूडेंट, तो स्टूडेंट करके दसों की next वीडियो में किस topic ते लेके आमा, ठीक है, की एहोजा subject है का जड़ा तो उन्हों समझ नह करो स्टूडेंट तो सब्सक्राइब भी करो, ठीक है जी, ओके ओके, तो ठीक है, फिर मिल दे हैं फिर नेक्स्ट वीडियो ठीक है, कुछ नवा, कुछ नवे अंदाज दे विच, ठीक है, ओदो तक तुसी मस्त रो, पढ़ दे रो, खान दे पीन दे रो, तो बस लाइफ न कम्प्लीट भी करो, ठीक है जी, ओके, ओके स्टूडेंट्स, ठीक है मैं सेशन ओबर कर रही हैं, थैंक यू, हैव नाइस टी,